दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल हम डिस्कस करेंगे कि गवर्नमेंट का जो नया रूल आया है अगस्त 23 को, उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा हमारे प्रॉपर्टी मार्केट में। कुछ लोग मानते हैं कि ये चीज एक विन विन सिचुएशन क्रिएट करेगा for both private investor and for the government, पर कुछ लोग मानते हैं कि नहीं, ये एक डिजास्टर पैदा करेगा मार्केट को और डाउनवर्ड ले जाएगा। बट वो मानते हैं, गवर्नमेंट मानता है कि ये चीज मार्केट की एफिशिएंसी को बढ़ाएगा, रेवेन्यू को बूस्ट करने में हेल्प करेगा। वैसे गवर्नमेंट कहता है कि under NMP, that is national monetization pipeline, August 23 को ये अनाउंस हुआ था। वो कहते हैं कि हम कुछ अर्बन प्रॉपर्टी एसेट्स को monetize करने जा रहे हैं फाइनेंशियल ईयर 2022 से 2025 के भीतर, जिसमें शामिल होगा अबाउट 15,000 करोड़ का residential, commercial एंड कुछ लैंड भी। उसमें शामिल होगा 29,000 करोड़ का इंडस्ट्रियल वेयर हाउसेस और कुछ स्टेडियम्स भी, जिसका वर्थ होगा 11.5 थाउजेंड करोड़, जिसकी माध्यम से गवर्नमेंट अपने प्रॉफिट को बढ़ाना चाहता है। वो चाहता है कि और रेवेन्यू जनरेट हो पाए, जो आई थिंक अच्छा मूव है। मैं पर्सनली सोचता हूं कि ये चीज मार्केट की एफिशिएंसी को बढ़ाएगा, बिल्डर्स को, इन्वेस्टर्स को हेल्प करेगा प्रॉपर्टीज को जल्दी से जल्दी बेचने में, और बहुत सारे लोगों को ये अट्रैक्ट करेगा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में अपना पैसा डालने में। आई थिंक ये सही मूव है। आप क्या सोचते हो वो आप मुझे बता सकते हो नीचे कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट अपडेट है कि अबाउट 18,000 residential एंड commercial प्रॉपर्टीज को डिलीवर किया जाएगा delhi NCR में। कोविड की वजह से पूरे देश भर में वर्कर्स नहीं मिल रहा था, इसलिए प्रॉपर्टी वहीं के वहीं पड़ा था, कंस्ट्रक्शन कंप्लीट नहीं हो पा रहा था। delhi NCR में लोगों को अब घर मिलेगा और 18,000 प्रॉपर्टीज बिल्डर्स डिलीवर करेगा, जिससे वो मार्केट और ज्यादा बूस्ट करेगा। लोग विश्वास करेंगे उस मार्केट के ऊपर, लोगों का विश्वास बना रहेगा, इसलिए ये चीज इफेक्ट करेगा प्रॉपर्टी मार्केट को बूस्ट करने में। एक रिसर्च कहता है कि हाउसिंग प्राइस इंक्रीज करने वाला है कुछ ही सालों के अंदर, एक्सपर्ट्स का यह कहना है, और यह होगा भी, क्योंकि वो मानते हैं कि supply crunch and input cost increase हो रहा है, सीमेंट का दाम बढ़ रहा है, आयरन का दाम बढ़ रहा है और कॉन्ट्रैक्टर्स ज्यादा चार्ज कर रहे हैं, इसलिए प्रॉपर्टीज का प्राइस बढ़ेगा। हाँ, इस टाइम पे प्रॉपर्टीज का प्राइस एवरेज है, कम है, थोड़ा कम है, बट ये फ्यूचर में बढ़ेगा, ऐसा कहना है कुछ एक्सपर्ट्स का। देखते हैं क्या होता है। 450 रियल एस्टेट एजेंट ने रजिस्टर किया है TNRERA के साथ। दैट मीन्स बहुत सारे लोग प्रॉपर्टी सेक्टर में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, जिसका इफेक्ट पूरे देश भर में पड़ रहा है। हर एक स्टेट में ये number on an average 10 to 15%, sometimes 18% बढ़ रहा है ईयर ऑन ईयर, जो बहुत ही अच्छा न्यूज है प्रॉपर्टी एजेंट्स के लिए। जो लोग प्रॉपर्टी फील्ड में है उनके लिए एक अच्छा न्यूज है। बट बैड न्यूज मुंबई से आ रहा है, 29% सेल डाउन हो गया है इसी अगस्त में। Stamp duty कलेक्शन 450 करोड़ हुआ है, बस 450 करोड़ हुआ है अगस्त 2021 में। इस अगस्त में जस्ट 7000 प्रॉपर्टी सोल्ड हुआ है, जिसका इफेक्ट पूरे देश भर में पड़ रहा है। आप तो जानते ही हो कि मुंबई देश का प्राइम लोकेशन है, अगर वहां कुछ होता है तो उसका इफेक्ट पूरे देश भर में पड़ता है, इसीलिए ये चीज इफेक्ट करेगा पूरे देश भर में। हर एक स्टेट में, हर एक शहर में ये नंबर डाउन हो गया है, जिसका मेन कारण है सेकेंड वेव। बट एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ये चीज इंप्रूव करेगा। मुंबई देश का प्राइम लोकेशन है, मुंबई पुणे, और वहां प्रॉपर्टी मार्केट इंप्रूव करेगा। देखते हैं क्या होता है। Income tax डिपार्टमेंट ने एक रेड कंडक्ट किया था गुजरात के राजकोट में एक real estate ग्रुप के ऊपर, जहां उन्होंने पाया कि अबाउट 350 करोड़ unaccounted cash recipient है उनके पास, जिसके ऊपर उन्हें टैक्स नहीं दिया है। साथ में 150 करोड़ का लैंड भी उन्होंने खरीदा है कंस्ट्रक्ट करने के लिए, जिसके ऊपर भी उन्होंने कोई भी पैसा टैक्स नहीं दिया है। उसमें से 150 करोड़ में से 144 करोड़ का पैसा उन्होंने कैश में डिपॉजिट किया है, मतलब कैश में पेमेंट किया है, इसलिए गवर्नमेंट को उसके बारे में अंदाजा नहीं था। Income tax ने उन्हें पकड़ लिया है और उन्हें फाइन भी देना पड़ रहा है। तो लेसन यह है दोस्तों, अगर आप कुछ भी कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हो तो सब कुछ लीगली करो, लीगली करो, कुछ भी छुपाना नहीं। गवर्नमेंट जो चाहता है वैसे ही करना, बट लूपहोल को इस्तेमाल करना अपने टैक्सेस को बचाने के लिए, सिंपल सी बात है। नेक्स्ट अपडेट है अबाउट 34% home seekers जो लोग प्रॉपर्टी ढूंढ रहे हैं वो चॉइस कर रहे हैं 90 लाख से 2.5 करोड़ का भीतर, एक सर्वे कहता है एनरॉक का। और बस 35% लोग चाहते हैं कि उन्हें घर मिले 45 लाख से 90 लाख के भीतर, और जस्ट 27% लोग 45 लाख के भीतर घर ढूंढ रहे हैं, ऐसा कहना है एनरॉक का एक रिसर्च उनका कहता है। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन प्रॉपर्टी सेक्टर को बूस्ट करने जा रहा है या फिर ऑलरेडी कर रहा है, जैसे chatbot, artificial intelligence, virtual reality, drones, online brokerage service, इन सब के माध्यम से प्रॉपर्टी सेक्टर बूस्ट कर रहा है डिजिटली। साथ में सोशल मीडिया भी है, वो लोगों को ट्रेन कर रहा है, एडुकेट कर रहा है फ्री में, जिससे डेवलपर्स को फायदा मिल रहा है, उन्हें properties को सेल करने में ज्यादा हेल्प मिल रहा है, उनका मार्केटिंग वो लोग ही कर दे रहे हैं, इसलिए डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन प्रॉपर्टी सेक्टर को बूस्ट कर रहा है। तो समरी इन समरी, मुंबई का मार्केट डाउन है 29%, गवर्नमेंट का NMP प्रॉपर्टी सेक्टर को बूस्ट कर सकता है, एक विन विन सिचुएशन क्रिएट कर सकता है, और दिल्ली में हर एक को residential या फिर commercial यूनिट डिलीवर हो जाएगा कुछ ही महीने के अंदर, और हाउसिंग प्राइस इंक्रीज कर सकता है फ्यूचर में। साथ में एजेंट रजिस्ट्रेशन इंक्रीज कर रहा है, जो बहुत ही अच्छा न्यूज है एक real estate एजेंट के लिए। तो दोस्तों आई थिंक ये इंफॉर्मेशन आपको बहुत हेल्प करेगा मार्केट के साथ अपडेटेड रहने में। ये वीडियो पर्टिकुलरली काम का लगा, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care and be safe.